तो वहीं विशेष सत्र के शुरू होने से पहले हमारे संवाददाता अनिल मोर ने विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता से खास बातचीत की थी, वो आपको सुनवाते हैं।
budget को लेकर बुलाए गए training सेशन में क्या कुछ खास रहेगा, क्यों ये सेशन बुलाया गया है, इसकी क्यों जरूरत आन पड़ी, इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, जो training सेशन आज खास तौर से बुलाया गया, क्या कुछ खास रहने वाला है?
देखिए, विधायकों को budget के बारे में या जो हमारे राज्य के वित्तीय प्रबंधन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान हो, ताकि वो अपना जो कार्य है, विधायी कार्य है, उसको अच्छे ढंग से पूरा कर सकें। उसी दृष्टि से, क्योंकि आने वाला कुछ दिनों के बाद budget भी आने वाला है, budget की बारीकियां, budget किस प्रकार से तैयार होना चाहिए, जो budget हम कार्यपालिका को देते हैं उसका खर्च किस प्रकार से होना चाहिए, किस मद के अंदर जो हमने budget दिया है क्या उसी में हो रहा है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे सम्माननीय विधायकों को बताने की आवश्यकता है। वैसे तो विधायक जो हैं सभी पढ़े लिखे हैं, सब भली भांति जानते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि हर क्षण हर पल कुछ ना कुछ हम सीख सकते हैं। एक छोटे बच्चे से भी हम सीख सकते हैं। सीखने की कोई उम्र नहीं होती।
नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन पिछली बार जो ये विधायी समितियां बनाई गई थी, जो budget एलोकेट होता है डिपार्टमेंट वाइज, वो अध्ययन करती हैं, फिर उसमें कम ज़्यादा भी हो, हो जाता है budget. तो ये जो विधायी समितियां कितनी कारगर हो रही है budget के अध्ययन में?
नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि ये भी जो विधायी समितियों के अंदर जो हमारे विधायक कार्य करते हैं, उन विधायी समितियों के अंदर भी अच्छे प्रकार से चर्चा कर सकें, अधिकारियों से budget की जानकारी ले सकें, उसी दृष्टि से इस कार्यशाला का आज यहाँ आयोजन किया जा रहा है।
आज सेशन में क्या कुछ खास रहेगा, कौन कौन होंगे जो आज विधायकों को तमाम बारीकियां समझाएंगे अर्थशास्त्र की?
देखिए, दो जो हमारे एक्सपर्ट हैं दिल्ली से, जो पीएलएस जो लेजिस्लेटिव असेंबली की एक प्रशिक्षण का केंद्र है, उनके दो उच्च अधिकारी यहाँ पर आने वाले हैं और मैं समझता हूँ कि मुख्य सेशन जो है उन्हीं का रहेगा।
बिल्कुल, देखिए स्पीकर साहब की कोशिश है कि तमाम विधायकों को, क्योंकि देखिए जो 90 विधायक हरियाणा विधानसभा में हैं उनमें 45 विधायक ऐसे हैं जो पहली बार विधायक बने हैं। तो स्पीकर साहब की कोशिश है कि तमाम विधायकों को विधायक कार्यों की ज़्यादा नॉलेज हो, जो budget की बारीकियां हैं, तमाम विधायक budget की बारीकियों को बखूबी समझें। कैमरामैन जसवीर के साथ अनिल मोर, Khabrain Abhi Tak, पंचकुला।